अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह सबको खैरियत से रखे। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग CS408 human computer interaction के लेक्चर नंबर 21 से लेकर लेक्चर नंबर 30 तक जो है वो कवर करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो लाजमी चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो शेयरिंग लाजमी करिएगा। इससे पहले मैंने प्रीवियस वीडियो के अंदर आपको लेक्चर नंबर 16 से लेकर लेक्चर नंबर 20 तक पढ़ाया था। आज की वीडियो के अंदर इंशाल्लाह हम लोग 10 लेक्चर कवर करेंगे। सो, हमारा जो लेक्चर है वो 21 से स्टार्ट हो रहा है। सो, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं मैंने वो पहले ही ऑलरेडी हाईलाइट की हुई है, तो मैं आपको यहाँ पे पढ़ा देता हूँ कि जब इथनोग्राफिक इंटरव्यूज़ होती हैं उसके अंदर हमारे पास तीन चीज़ें जो होती हैं वो स्क्योरिंग इंटरव्यूज़ के अंदर हमारे पास ज़रूरी होती हैं। सबसे पहले स्टेक होल्डर, दूसरा मार्केट और यूजेबिलिटी रिसर्च फर्म, थर्डली हमारे पास जो चीज़ होती है फ्रेंड एंड रिलेटिव्स होती हैं। अब जो चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट होगी, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज होगा, शॉर्ट क्वेश्चन होगा, लॉन्ग क्वेश्चन होगा, मैं आपको बता दूंगा। अदरवाइज ये चीज़ें जो है वो अभी तक जो हम लोग पढ़ रहे हैं ये सिर्फ आपके थ्योरी टाइप चीज़ें हैं, मे बी आ जाएँ, बहरहाल इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। फेजेस ऑफ इथनोग्राफिक इंटरव्यूज़, जो चीज़ बिगन होगी ज़ाहिर है उसका कोई ना कोई एंड होगा। स्ट्रक्चरल इश्यूज जो होती हैं वो स्पेसिफिक इश्यूज होती हैं उसके कुछ ना कुछ, और जो गोल ओरिएंटेड इश्यूज होते हैं उसको फिर कन्वर्ट किया जाता है टास्क ओरिएंटेड इश्यूज के अंदर। अब इसके अंदर तीन फेज होते हैं कि बेटा आपका अर्ली फेज होता है, एक मिड फेज होता है और एक लेट फेज होता है। जो अर्ली फेज होता है बेटा फोकस करता है डोमेन नॉलेज के ऊपर, ठीक है। जो अर्ली फेज होता है वो किसके ऊपर फोकस करता है? डोमेन नॉलेज के ऊपर। जो मिड फेज होता है वो क्या करता है, पहले तो आइडेंटिफाई करता है पैटर्न को कि उसको यूज़ कैसे करना है। सेकेंडली फिर क्लेरिफाइंग करवाता है कि जो क्वेश्चन है उसके अंदर आपने किस चीज़ को क्लेरिफाई करवाया गया है उस चीज़ के ऊपर बात करता है, मतलब डिस्कशन आपने मेनली किस चीज़ के ऊपर करनी है उसको मिड फेज कहते हैं। उसके बाद फिर मोर फोकस करता है क्वेश्चन के अंदर डीपली जो है वो इन्वॉल्व होता है। उसके बाद जो लेट फेज होता है वो कंफर्म करता है कि जो पैटर्न है वो जो आप यूज़ कर रहे हो वो ठीक है। फिर वो क्लियरफाई करता है जो रूल्स और जो बिहेवियर है पैटर्न्स का वो क्या है। तो ये एक लेट फेज के अंदर इंक्लूड है ये चीज़ें। उसके बाद यहाँ पे बेसिक इंटरव्यू के कुछ मेथड दिए गए हैं कि avoid a fix set of questions, avoid करें कि जो फिक्स सेट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं उनसे अवॉइड करें, फोकस करें अपने गोल के ऊपर, then ही कोई अनदर काम करें। यानी कि जो सबसे पहला आपका गोल होना चाहिए वो यही होना चाहिए कि आप जो आपके गोल हैं सबसे पहले आप उनके ऊपर बात करें, ठीक है। उसके बाद avoid making the user a designer. उसके बाद यहाँ पे कुछ और दिए गए हैं पॉइंट्स, आप इनके एक बार पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यहाँ पे ये है कि बेसिक इंटरव्यू मेथड कौन कौन से होते हैं। देखें चार तरह के इंटरव्यू मेथड होते हैं, एक गोल ओरिएंटेड क्वेश्चंस, एक सिस्टम ओरिएंटेड, एक वर्क फ्लो ओरिएंटेड क्वेश्चन और एक एटीट्यूड ओरिएंटेड क्वेश्चन। ये आपको शॉर्ट भी बन सकता है, आपके इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी आ सकता है, लॉन्ग क्वेश्चन भी बन सकता है इसकी डिटेल के साथ। सो गोल ओरिएंटेड क्वेश्चंस क्या होते हैं? गोल ओरिएंटेड के अंदर बेसिकली हम अपॉर्चुनिटी की बात करते हैं कि what activities currently waste your time.
ठीक है। गोल्स में क्या होता है कि what makes a good day और बैड डे। उसके बाद ये इसी तरह इन्होंने एग्जांपल दी है दूसरी, उसके बाद ये इन्फॉर्मेशन की एग्जांपल दी है। उसके बाद हम बात करते हैं सिस्टम ओरिएंटेड क्वेश्चन की। सिस्टम ओरिएंटेड के अंदर हम बेसिकली बात करते हैं फंक्शन की। आपको बात समझ आ रही है कि गोल ओरिएंटेड के अंदर हम किसकी बात करते हैं, अपॉर्चुनिटी की, ठीक है। उसके बाद सिस्टम ओरिएंटेड के अंदर हम बात करते हैं आपके फंक्शन की, ठीक है, कि what are the most common things you do with the product. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है आपका, जो कि अक्सर ही रिपीट हुआ होता है। उसके बाद यहाँ पे आ गया वर्क फ्लो ओरिएंटेड क्वेश्चन। तो वर्क फ्लो ओरिएंटेड जो होता है ना, ये एक प्रोसेस होता है जिसमें से गुजर के एक टास्क जो है वो आप कंप्लीट करते हैं, तो ये आपका वर्क फ्लो ओरिएंटेड क्वेश्चन होते हैं। उसके बाद एटीट्यूड ओरिएंटेड क्वेश्चंस, इसमें क्या होता है, एस्पिरेशंस होती है, यानी कि ईयर की बात की जा रही होती है। उसके बाद यहाँ पे अवॉइडेंस क्या होता है कि जिस चीज़ को आप प्रेफर नहीं करेंगे, जिसे आपने अवॉइड करना है। उसके बाद मोटिवेशन क्या होती है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है कि what do you enjoy most about your job और लाइफस्टाइल। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, इसको भी काइंडली कर लीजिएगा। उसके बाद टाइप्स कौन सी होती हैं क्वालिटेटिव रिसर्च के, वो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। सबसे पहले स्टेक होल्डर इंटरव्यूज, ठीक है, उसके बाद सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट इंटरव्यूज, उसके बाद यूजर एंड कस्टमर के जो इंटरव्यूज होते हैं, लिटरेचर का जो इंटरव्यूज होते हैं, उसके बाद product prototype and competitive edits के, उसके बाद यूजर ऑब्जर्वेशन और एथनोग्राफिक फील्ड स्टडी जो है, ये बड़े इंपॉर्टेंट यहाँ पे इसके टाइप्स हैं जिसको आपको अच्छे तरीके से तैयार करना है, क्योंकि इनमें से अक्सर ही जो है वो एमसीक्यूज में भी आ जाती हैं और शॉर्ट लॉन्ग में भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अदर टाइप ऑफ रिसर्च यहाँ पे दी गई है, focus group, market demographic and segment, उसके बाद यूजेबिलिटी एंड यूजर टेस्टिंग दी गई है। उसके बाद यहाँ पे इन चीज़ों का आप स्किप कर दें और यूजेबिलिटी एंड यूजर टेस्टिंग का यहाँ पे करवाया गया कंपेरिजन। सबसे पहले इंटरव्यू की बात करते हैं। इंटरव्यू जो गुड फॉर होता है किस चीज़ के लिए होता है, एक्सप्लोरिंग किया जाता है इसमें इशू को। काइंड ऑफ डाटा के अंदर क्या है कि देखें जब आप इंटरव्यूज लेंगे तो क्वांटिटेटिव डाटा भी होगा और क्वालिटेटिव डाटा भी होगा उसके अंदर, ठीक है। इसका एडवांटेज क्या है कि इसके अंदर आप गाइड करते हो इंटरव्यू अगर नेसेसरी होता है, लेकिन ये टाइम कंज्यूमिंग होता है, ये बात याद रखें हम, ठीक है। उसके बाद स्टडिंग डॉक्यूमेंटेशन में learning about procedure, regulations and standard, लेकिन ये क्या है कि ये काइंड किसकी है, क्वांटिटेटिव की। अब इसमें जो एडवांटेज है कि ये टाइम कमिटमेंट जो होती है इसके अंदर ज़्यादा रिक्वायर नहीं होती है आपको, लेकिन जब डे टू डे जो है हमारा सॉफ्टवेयर अपग्रेड होता है, हमारी डॉक्यूमेंट जो अपग्रेड नहीं होती, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है यहाँ पे फिर आके। उसके बाद नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन आ गई है। इसके अंदर क्या होता है कि understand context of user activities, ठीक है, ऑब्जर्व कर रहा है कि यूजर क्या एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है, इसमें भी क्वांटिटिव डाटा होता है। उसके बाद observing actual work gives insight that other techniques can not give, यानी कि जो ऑब्जर्विंग आपको डाटा देती है ना किसी भी चीज़ का, वो अदर तकनीक जो आपको प्रोवाइड नहीं कर सकती। ये टाइम कंज्यूमिंग होती है। लेकिन focus group and workshop collecting, अब फोकस ग्रुप जैसे आपको नाम से पता लग रहा होगा कि मल्टीपल लोगों को कंबाइन करके जब एक पॉइंट ऑफ व्यू दिया जाता है, इसमें क्वांटिटिव डाटा भी होगा, क्वालिटेटिव डाटा होगा, क्योंकि इसमें मिकदार ज़्यादा लोगों की है। ये इंकरेज करता है बेटा डेवलपर और यूज़र के दरमियान डिस्कशन को। उसके बाद पॉसिबिलिटी जो होती है डोमेन डोमेन करेक्टरिस्टिक्स की, वो यहाँ पे बात कर रहा है। उसके बाद लेक्चर नंबर 22, अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे मेरे तो यहाँ से जाके लाजमी वॉच कर लें, क्योंकि इसको आपको समझ आएगी तो आपको आगे समझ आएगी। उसके बाद लेक्चर नंबर 22 के अंदर हम बात करते हैं मॉडल क्या होता है। देखें जब भी आपने कोई चीज़ डिज़ाइन करनी होती है, डेवलप करनी होती है, तो वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं मॉडल का। Model are use extensively in design, development and sciences. They are the powerful tool for representing complex structures and relationship for the better understanding. जाहिर है जब हम एक चीज़ को विजुलाइज करके उसको शो करवाएंगे तो ज़्यादा बेहतरली अंडरस्टैंड कर पाएगा वो। उसके बाद पर्सोनाज क्या होते हैं? जब हमें कोई प्रोडक्ट जो होती है वो लार्ज अमाउंट ऑफ ऑडियंस को जो है वो सेटिस्फाई करना होता है, तो वहाँ पे हम पर्सोना तकनीक का यूज़ करते हैं। पर्सोना तकनीक के अंदर क्या लिखा गया है, कहता है कि to create a product that must satisfy a broad of audience, यानी कि जब आपको ज़्यादा अमाउंट के जो यूज़र होते हैं उनको टारगेट करना होता है, वहाँ पे हम पर्सोना तकनीक का यूज़ करते हैं। Logic tell you to make it as a broad is functionality, यानी कि उसकी फंक्शनैलिटीज को बोर्डली कर दिया जाता है, यानी कि वसी कर दिया जाता है, ठीक है, ओके। उसके बाद स्ट्रेंथ दी गई है पर्सोना डिज़ाइन टूल की। इसमें सबसे पहले तो ये है कि आपको पता होना चाहिए कि जो प्रोडक्ट है वो क्या बिहेव कर रहा है, ठीक है, और क्या प्रोडक्ट है। उसके बाद कम्युनिकेट कैसे करना है स्टेक होल्डर के साथ, डिज़ाइनर के साथ, डेवलपर के साथ, तो ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आपने क्या करना है, एक डिज़ाइन बनाना है। उसके बाद फिर आपने मेजर करना है उस डिज़ाइन की इफेक्टिवनेस, क्या वो डिज़ाइन इफेक्टिव है या नहीं है। उसके बाद पर्सोना यूज़र सेंटर्ड डिज़ाइन दिए गए, यहाँ पे तीन टॉपिक्स दिए गए हैं आपको, elastic user, self referential design और design edge case. Elastic user कौन होते हैं? देखें, इलास्टिक यूज़र वो यूज़र होते हैं जब जो डेवलपर्स होते हैं वो बजाय यूज़र की एक्सपेक्टेशन लेने के खुद से ही अपने पास से कुछ एक्सपेक्टेशंस लगा के जब एक सॉफ्टवेयर बना रहे होते हैं, तो वहाँ पे इलास्टिक यूज़र का कॉन्सेप्ट जो होता है वो इंप्लीमेंट होके आता है। अब यहाँ से पढ़ें आप, every person on a product team has his own conception of the user and what the user needs, यानी कि जो यूज़र चाहता था वो उन्होंने अपने पास एक यूज़र सपोज करके उसको जो है वो बना लिया यहाँ पे। When it comes time to make a product decision the user become elastic bending, ठीक है जी, ओके। आगे हम बात करते हैं सेल्फ रेफरेंशियल डिज़ाइन की। सेल्फ रेफरेंशियल डिज़ाइन तब अक्कर होता है जब डिज़ाइनर और डेवलपर जो होता है वो अपने खुद के गोल, अपने खुद के मोटिवेशंस, स्किल्स जो होते हैं वो इंप्लीमेंट कर देता है किसी डिज़ाइन के ऊपर, तो ये सेल्फ रेफरेंशियल डिज़ाइन कहलाता है। उसके बाद डिज़ाइन एज इश्यूज आ जाते हैं, ठीक है। अब naturally edge case must be programmed for but they should never for the design focus. Persona provide reality check for the design. अब ये जो रियलिटी चेक प्रोवाइड करता है पर्सोना डिज़ाइन को चेक करने के लिए, ये आपका कहलाता है डिज़ाइन एज केस, ठीक है जी। Persona are based on research. Persona जो होता है मॉडल के ऊपर, रिसर्च के ऊपर जो है वो बेस करता है, ठीक है जी। और आपने यहाँ से और कोई भी चीज़ जो है वो यहाँ से आपने नहीं करनी, इन सबको आप स्किप कर सकते हैं। गोल्स आगे आगे गोल्स क्या होते हैं, डिफरेंट टाइप होती हैं गोल्स की। सबसे पहले यूजर गोल, यूजर जो प्रोवाइड करता है पर्सोना उसे हम कहते हैं यूजर गोल। लाइफ गोल वो होते हैं जो आपकी एस्पिरेशंस होती हैं लाइफ की। Life goal represent personal aspiration of the user that typically go beyond the context of the product being design, कि जिस प्रोडक्ट को डिजाइन किया गया जिस हालत के अंदर, तो वो आपके यहाँ पे आ गई लाइफ गोल के अंदर। और उसके बाद एक्सपीरियंस गोल, एक्सपीरियंस आपने अगर किस चीज़ से हासिल किया तो ये आपका कहलाता है एक्सपीरियंस गोल। जैसे एक्सपीरियंस गोल आपने किसी सिंपल लाइफ में किया, यूनिवर्सल किया या कोई पर्सनल आपका एक्सपीरियंस है, तो वो चीज़ आ जाती है। उसके बाद एंड गोल जो होते हैं वो हमारे पास रिप्रेजेंट करते हैं एंड एक्सपेक्टेशंस को, ठीक है, जैसे find the best price, finalize the press release. उसके बाद नॉन यूजर गोल्स कौन से होते हैं, जो कि कस्टमर के गोल्स होते हैं, उसे नॉन यूजर गोल्स कहते हैं। अब यहाँ पे वो आगे दिए गए हैं, सो आप इनको एक बार जस्ट देख लीजिएगा। तो प्राइमरी पर्सोनाज आगे आगे, ये तीन तरह के पर्सोनाज होते हैं बेटा यहाँ पे। There six type of designing personas, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है ये। Types of persona, primary, secondary, supplemental, customer, उसके बाद कस्टमर के बाद सर्व्ड और नेगेटिव। उसके बाद primary persona, primary personas represent the primary target for the design of an interface. जब डिजाइन ऑफ इंटरफेस की बात की जाएगी तो बेटा ये प्राइमरी पर्सोना होगा। सेकेंडरी पर्सोना क्या होता है? Secondary persona rise in which persona would be entirely satisfied by a primary persona interface if one or two specific additional needs were addressed by the interface. यानी कि आपने एक पहले डिजाइन बना लिया, उसके अंदर अब आपको कोई एडिशनल नीड पड़ गई किसी चीज़ को ऐड करने की, तो ये आपका सेकेंडरी पर्सोना जो है वो कहलाता है। उसके बाद सप्लीमेंटल पर्सोना क्या होता है? जब आपकी प्राइमरी पर्सोना की जो कंप्लीटली सेटिस्फाइड हो जाए प्राइमरी इंटरफेस है, तो ये आपका कहलाता है सप्लीमेंटल पर्सोना। कस्टमर पर्सोना वो होता है जो कि कस्टमर की बेटा नीड को फुलफिल कर रहा होता है, एंड यूजर की नीड को फुलफिल नहीं कर रहा होता। सर्व्ड पर्सोना जो होती है बेटा वो फिजिकली तो यूज नहीं कर रहा होता प्रोडक्ट को, बट क्या कर रहा है, ये डायरेक्टली इफेक्ट कर रहा होता है प्रोडक्ट के अंदर, ठीक है, कि प्रोडक्ट को यूज कैसे करना है। उसके बाद नेगेटिव पर्सोना भी जो है वो सर्व्ड पर्सोना की तरह डायरेक्टली यूज तो नहीं कर रहा होता प्रोडक्ट को, बट हेल्प करता है डिफरेंट पार्ट्स को आपस में कम्युनिकेट करवाने में। सो, आगे जो है हमारा लेक्चर नंबर 23 है जो कि है रिक्वायरमेंट्स के बारे में। सो, यहाँ पे हमारे पास जो पहली चीज़ आती है वो narrative as a design tool. अब नैरेटिव क्या होता है? नैरेटिव बेसिकली होता है कि जब हम किसी के साथ कोई बात कर रहे होते हैं, उसे कोई एक्सप्लेनेशन दे रहे होते हैं किसी चीज़ के मुताबिक, तो ये हमारा नैरेटिव कहलाता है। अब नैरेटिव किसे कहते हैं? When we talk to another और give explanation then it is called narrative. It is simple story telling, it consist of simple text, good for representing the interacting concept. ठीक है जी, ये इस तरह ही है जैसे आप किसी से कोई स्टोरी शेयर कर रहे हैं। उसके बाद सिनेरियो जो होते हैं ये भी इसी तरह की जो है वो डिटेल होती है, लेकिन ये एक डिटेल डिस्क्रिप्शन होती है किसी भी चीज़ की। जैसे ह्यूमन और ह्यूमन की एक्टिविटीज़ जो है, ह्यूमन जो है आपस में बातचीत कर रहे हैं, किसी को स्टोरी शेयर कर रहे हैं या उसकी जो एक्टिविटीज़ हैं उनको जो है अगर आप एक स्टोरी की फॉर्म में जो है वो कवर करते हैं, उनके जो टास्क हैं, तो ये आपकी कहलाती है सिनेरियोज कहलाते हैं। ठीक है, ओके, उसके बाद सिनेरियो बेस्ड डिज़ाइन आ गया है, तो इसका भी यहाँ स्किप कर दें क्योंकि ये नहीं आता पेपर के अंदर। ठीक है, उसके बाद टाइप्स आ गई हैं पर्सोना की कि persona based scenarios are concise narrative description of one or more personas using a product to achieve specific goal. यानी कि आप डिटेल डिस्क्रिप्शन यूज करते हैं आप किसी भी टास्क को, किसी भी गोल को अचीव करने के लिए। अब टाइप्स आ गई पर्सोना की, कॉन्टेक्स्ट सिनेरियो, की पाथ सिनेरियो और वैलिडेशन सिनेरियोज। ठीक है, अब उसके बाद यहाँ पे डिफाइनिंग रिक्वायरमेंट्स का टॉपिक है, बड़ा इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज यहाँ से निकलते हैं। जो रिक्वायरमेंट डिजाइन होता है उसके अंदर हम बेसिकली बात करते हैं कि हम लोग क्या डिजाइन करने वाले हैं, what the design, कि हमें क्या डिजाइन करना है, क्या बनाना है।
अब इसके अंदर पांच चीज़ें होती हैं। सबसे पहले create problem and vision statement, कि हमें जो प्रॉब्लम सॉल्व करनी है वो एक्चुअल में वो प्रॉब्लम है क्या जो इसको हमें सॉल्व करना है, ठीक है। सेकेंडली फिर होता है इसमें टॉपिक ब्रेनस्टॉर्मिंग का। ब्रेनस्टॉर्मिंग किसे कहते हैं कि जो आपसे पहले लोगों ने रिसर्च की है, गलतियां की हैं, वो सारी क्या जो है हमें एक टूल यूज़ करके जो है हमें सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो ये ब्रेनस्टॉर्मिंग का जो टूल है वो हमें हेल्प करेगा कि आपके जो पहले जो लोगों ने जो गलतियां की हैं आपने उनको नहीं दोहराना, उनसे आइडिया लेना है और प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो है सोल्यूशन जो है वो पेश करना है, ठीक है। उसके बाद आइडेंटिफाई द पर्सोना एक्सेप्शन। अब जो अब आपने किसी भी बंदे को मोटिवेट करना है, फिर आपने उससे ज़ाहिर कोई एक्सपेक्टेशन रखनी है, हम कहते हैं पर्सोना एक्सपेक्टेशन। उसके बाद कंस्ट्रक्टिंग द कंटेक्स्ट सिनेरियो, यानी कि आपने एक सिनेरियो जो है वो कंस्ट्रक्ट करना है, उसके बाद जो नीड्स होती हैं यूजर की वो आपने जो है वो देखनी है। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे जो टॉपिक है डिटेल के अंदर आ गया creating problem and vision statement का। तो मैंने आपको जैसे के अंदर इसके अंदर बताया था कि आपने सबसे पहले क्या करना है, प्रॉब्लम स्टेटमेंट डिफाइन करनी है, कि आपने ऑब्जेक्टिव डिफाइन करना है कि आपने क्या सॉल्व करना है, ठीक है। उसके बाद विजन स्टेटमेंट, आपने एक विजन देना है कि आप लोगों ने बेसिकली उस प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन देना है उसको कहते हैं विजन। प्रॉब्लम डिफाइन करने का प्रॉब्लम स्टेटमेंट और विजन स्टेटमेंट किसे कहते हैं, प्रॉब्लम का सोल्यूशन देना, ठीक है। ओके, ब्रेनस्टॉर्मिंग आ गया। ये कैसी तकनीक है जिसके थ्रू हम क्या करेंगे डाटा को, यहाँ पे मैंने लिखा था ब्रेनस्टॉर्मिंग के अबाउट, मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। ब्रेनस्टॉर्मिंग मैंने ये नोट्स भी बनाए थे आप लोगों के लिए, बट ये पेड नोट्स हैं, मैंने इसके अंदर इसको डिटेल में लिखा था कि ब्रेनस्टॉर्मिंग क्या है। ब्रेनस्टॉर्मिंग एक ऐसा मेथड है जिसको हम डिज़ाइन करते हैं जनरेट करने के लिए आइडियाज़ जो कि क्लियरली किसी भी प्रॉब्लम को जो है वो सॉल्व करेंगे जो आपने पहले डिफाइन की होगी, ठीक है। उसके बाद जो आइडेंटिफाइंग पर्सोना एक्सपेक्टेशंस होते हैं ये मोटिवेट करते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर उससे एक्सपेक्टेशन रखते हैं किसी भी किस्म की। उसके बाद ये कंस्ट्रक्टिंग द कंटेक्स्ट सिनेरियो, तो मैंने आपको जैसे पहले बताया कि जब आप ह्यूमन की एक्टिविटीज़ की जो है एक स्टोरी जो है वो बनाएंगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगी, उसकी कंटेक्स्ट सिनेरियोज आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे देखते हैं कुछ चीज़ इंपॉर्टेंट है वहाँ के साथ वो भी शेयर कर देता हूँ यहाँ पे। उसके बाद आ गया आइडेंटिफाई नीड्स। अब एक्सट्रैक्ट करनी है आपने जो नीड्स हैं, जो कॉन्स्टेंट हैं, जो कि आप लोग उन्हें ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई टास्क परफॉर्म किया है, कोई एक्शन परफॉर्म किया है, तभी आपकी उससे क्या नीड है, तो वो सारी की सारी कहलाती हैं आइडेंटिफाइंग नीड्स। उसके बाद आता है डाटा नीड, कि ऑब्जेक्ट और इंफॉर्मेशन जो रिप्रेजेंट की जाती है सिस्टम के अंदर वो कहलाती है डाटा नीड। फंक्शनल नीड क्या कहते हैं कि जो ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा होता है किसी भी सिस्टम के ऊपर उसमें कहते हैं functional need. Conceptual need and requirements, related objects and controls जो होते हैं उसे कहते हैं contextual needs and requirement. Other requirement इसके अंदर आ जाती हैं, जिसके अंदर हमारे पास बिजनेस रिक्वायरमेंट आ जाती हैं, टेक्निकल रिक्वायरमेंट आ जाती हैं। अब बिजनेस रिक्वायरमेंट जो होती है वो डेवलपमेंट टाइमलाइंस के अंदर, रेगुलेशन के अंदर, प्राइसिंग के अंदर, स्ट्रक्चर के अंदर आपको हेल्प आउट कर रही होती हैं, ठीक है। इस तरह फिर आपकी जो टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो इंक्लूड करती हैं आपके जो वेट होता है, जो साइज होता है, जो फॉर्म फैक्टर होता है, जो डिस्प्ले पावर होती है कंस्ट्रेंट की, एंड सॉफ्टवेयर प्लेटफॉर्म चॉइसेस की। उसके बाद customer and partner requirement can include ease of installation, maintenance, configuration, support cost and license agreements.
उसके बाद लेक्चर नंबर 24 आ गया, जिसके अंदर हम बात करेंगे इंटरेक्शन फ्रेमवर्क की। अब इंटरेक्शन फ्रेमवर्क क्या है? The requirement definition phase set the stage for the core design effort. So एक बेसिकली ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर आप क्या डिफाइन करते हो कि जो flow of computer based product होते हैं, जो कंप्यूटर का फ्लो होता है उसको हम लोग जब डिजाइन कर रहे होते हैं प्रोडक्ट के दरमियान, सो ये हमारे पास कहलाता है डिफाइनिंग द इंटरेक्शन फ्रेमवर्क। अब इसमें छह पॉइंट दिए गए हैं बेटा। सबसे पहले define the form factor and input method के आपने जो फॉर्म फैक्टर है वो बताना है, जो इनपुट मेथड है वो बताना है। उसके बाद आपने व्यूज डिफाइन करने हैं, इसके लिए कौन से होते हैं। उसके बाद आपने फंक्शनल डाटा एलिमेंट्स को डिफाइन करना है। उसके बाद आपने फंक्शनल ग्रुप और हायरार्की को डिफाइन करना है, स्केचिंग को डिफाइन करना है, कंस्ट्रक्टिंग द की पाथ को आपने डिफाइन करना है। ये इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है आपका, शॉर्ट क्वेश्चन में भी बड़ा इंपॉर्टेंट है आपका ये। अब बेसिक फैक्टर के अंदर जाहिर है आपको पता है कि आप ये क्या देखेंगे, the form factor of the product you be designing it is a web application that will be viewed on a high resolution computer screen. आप देखोगे कि ये जो आपने प्रोडक्ट बनानी है बेसिकली है क्या, ठीक है। उसके बाद इनपुट क्या होगा कि आप कीबोर्ड के थ्रू इनपुट कर रहे हैं, माउस के थ्रू इनपुट कर रहे हैं, आ, या किसी और चीज़ के थ्रू इनपुट कर रहे हैं। उसके बाद डिफाइनिंग व्यू क्या होता है कि which primary screen और state the product can be in, कि आप किस स्टेट के अंदर, किस स्क्रीन के अंदर जब प्रोडक्ट को इंटर करेंगे तो ये आपका कहलाएगा डिफाइनिंग व्यू, ठीक है। उसके बाद आएगा definition functional and data elements के आप जो फंक्शनल डाटा एलिमेंट्स होंगे वो सारे जो विजिबल होने चाहिए, उसके जितने भी फंक्शंस होने चाहिए वो सारे के सारे विजिबल होने चाहिए, ठीक है। अब इसमें आपका पेन्स आ गया, फ्रेम्स आ गया, अदर कंटेनर आ गया स्क्रीन के ऊपर, ग्रुप ऑफ ऑन स्क्रीन आ गया, इंडिविजुअल ऑन स्क्रीन कंट्रोल आ गया, इंडिविजुअल बटन्स आ जाते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो डिफरेंट तरह की जो चीज़ें हैं वो इसके अंदर आ जाती हैं यहाँ पे। उसके बाद स्टेप फोर है डिटरमाइनिंग फंक्शनल ग्रुप हायरार्की। अब आपने क्या करना है, ग्रुप हायरार्की बनानी है जिसके अंदर आप सारे के सारे फंक्शन जो है वो उसको ग्रुप करेंगे, मर्ज करेंगे, ठीक है, और इसका एक यूनिट बनाएंगे। उसके बाद स्केचिंग आ जाती है कि अब आपने क्या करना है, स्केच करना है कि डिफरेंट वेज आपने प्रोवाइड करने हैं जिसके थ्रू आप सारे के सारे टॉप लेवल कंटेनर को जो है वो इकट्ठा करेंगे, ठीक है जी। उसके बाद आपने की पाथ सिनेरियो बनाना है। इस पाथ के अकॉर्डिंग आप क्या करेंगे, एक डिटेल एक्सप्लोरिंग करेंगे सारे के सारे पाथ की, लेकिन इसमें आप कोई भी एड्रेस जो है वो कंटेक्स्ट सिनेरियो का ऐड नहीं करेंगे, ठीक है। और इसके अंदर हमारे पास यहाँ पे जो नेक्स्ट टॉपिक आ गया है प्रोटोटाइपिंग का। Prototyping, it is often said that user can not tell you what they want. User आपको समटाइम क्या होता है कि बता नहीं सकता जो वो चाहता है, लेकिन but when they see something and get to use it they soon know what they don't want. लेकिन उसको ये पता होता है किसी भी चीज़ को यूज़ करने के बाद कि एक्चुअली मुझे ये चीज़ नहीं चाहिए, ठीक है। सो, हम लोग क्या करते हैं, हम यहाँ पे यूज़ करते हैं बेटा प्रोटोटाइप का। प्रोटोटाइप क्या होता है, एक अर्ली एक सैंपल मॉडल होता है किसी भी एक प्रोडक्ट का, जिसे हम समटाइम बीटा वर्जन भी कहते हैं। और ये इसलिए बनाया जाता है ताकि हम लोग जो अपने यूज़र जो है उसे उसको बता सकें कि आपका सॉफ्टवेयर इस तरह का होगा। एक्चुअल में ये काफ़ी उसके हद तक जो है मिलता जुलता होता है। यहाँ पे प्रोटोटाइप दिखाया भी हुआ है कि when you hear the term prototype you are imagine like something a scale model और building a bridge, but maybe a piece of software that crashes every few minutes, but a prototype can also be paper based outline on the screen, ठीक है जी। तो आपने यहाँ से इतना कर लेना है, बड़ा इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है आपका, बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आ जाते हैं यहाँ से आपके, जिसको लाजमी आप लोग यहाँ से कर लीजिएगा, ठीक है।
ओके, आगे हम बात करते हैं यहाँ पे प्रोटोटाइप को ही अगेन कंटिन्यू किया गया है। अब यहाँ पे दो तरह के प्रोटोटाइप आ गई हैं, लो फिडेलिटी प्रोटोटाइपिंग और हाई फिडेलिटी प्रोटोटाइप। जो लो फिडेलिटी प्रोटोटाइपिंग होती है ये आपके फाइनल प्रोडक्ट की तरह नहीं दिखती। For example it use material that very difficult from intended final version, यानी कि आपका जो स्टार्टअप होता है किसी भी सॉफ्टवेयर का फाइनल वर्जन से, तो ये उसका लो फिडेलिटी प्रोटोटाइप कहलाता है। जैसे स्टोरी बोर्डिंग जो है इसकी एग्जांपल दिखाई गई है यहाँ पे, स्केचिंग जो है इसकी एग्जांपल दिखाई गई है यहाँ पे, ठीक है। अब इसके कुछ एडवांटेज कुछ डिसएडवांटेज है। जैसे लो फिडेलिटी प्रोटोटाइपिंग होती है, ये लोअर डेवलपमेंट कॉस्ट लेगी क्योंकि ये एक इनिशियल वर्जन होता है, ये कंप्लीट नहीं होता। उसके अंदर आप मल्टीपल डिजाइन का कॉन्सेप्ट किसी को दे सकते हैं, कम्युनिकेशन के लिए हेल्प आउट हो सकता है, कोई इशू आ रहा है उसको स्क्रीन के अंदर तो वो उसको रिसॉल्व करवा सकता है। उसके बाद आइडेंटिफाई मार्केट रिक्वायरमेंट को हम आइडेंटिफाई करने के लिए लो फिडेलिटी प्रोटोटाइप का यूज़ करते हैं। अब इसका डिसएडवांटेज क्या है, देखें ये लिमिटेड होती है, इसमें पुअर डिटेल होती है कोड की, समटाइम बंदा कंफ्यूज होकर इसको रिजेक्ट भी कर सकता है। नेविगेशन एंड फ्लो लिमिटेशन होती हैं इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद यूटिलिटी आफ्टर रिक्वायरमेंट एस्टेब्लिश्ड। उसके बाद हाई फिडेलिटी प्रोटोटाइपिंग जो होती है ये कंप्लीटली फंक्शनैलिटी को डिस्क्राइब कर रही होती है, फुली इंटरेक्टिव होती है, clearly defines navigational scheme, use for exploration test के लिए यूज़ की जाती है और ये फाइनल प्रोडक्ट की तरह दिखती है। उसके बाद मार्केटिंग और सेल टूल के अंदर भी यूज़ की जा सकती है। उसके बाद जो इसका डिसएडवांटेज है, ये एक एक्सपेंसिव होती है डेवलप करने में, टाइम कंज्यूम होता है इसको क्रिएट करने में, तो ये कुछ इसके डिसएडवांटेज है, ठीक है। उसके बाद डिज़ाइन सिंथेसिस आपके पास आ जाता है, इंटरेक्शन डिज़ाइन प्रिंसिपल। अब इंटरेक्शन डिज़ाइन प्रिंसिपल जो होते हैं ये जनरली एप्लीकेबल होते हैं एड्रेस इश्यूज, बिहेवियर और फॉर्म ऑफ कंटेंट को सॉल्व करने के लिए। उसके बाद प्रिंसिपल आ गए हैं मिनिमाइज वर्क के। अब मिनिमाइज वर्क जो है यहाँ पे लॉजिकल वर्क होता है, परसेप्शनल परसेप्चुअल वर्क होता है, न्यूमोनिक वर्क होता है और फिजिकल मोटर वर्क होता है। अब लॉजिकल वर्क जो होता है ना बेसिकली ये बात करते हैं इसके अंदर हम टेक्स्ट की, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर की, ठीक है। जो परसेप्शनल परसेप्चुअल वर्क होता है इसके अंदर हम बात करते हैं विजुअल लेआउट की, शेप्स की, साइज की, कलर की, रिप्रेजेंटेशन की, ठीक है। उसके बाद जो निमोनिक वर्क होता है इसके अंदर हम पासवर्ड की बात करते हैं, लोकेशन की बात करते हैं, नेम की बात करते हैं ऑब्जेक्ट की, और जो रिलेशनशिप होते हैं उसके डिफरेंट चीज़ों के साथ उसकी हम बात करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो फिजिकल मोटर वर्क होता है इसके अंदर नंबर ऑफ की स्ट्रोक्स की हम बात करते हैं या माउस की मूवमेंट की हम बात करते हैं स्पेशली, ठीक है। Principle operate at different level of detail. अब तीन तरह के बेटा प्रिंसिपल हम यहाँ पे यूज करते हैं। कंसेप्चुअल लेवल प्रिंसिपल हेल्प, उस कंसेप्चुअल लेवल प्रिंसिपल जो होता है वो हेल्प करता है कि आप what a product is and how it fit into the board of the context user required by its primary personas, कि आपका प्रोडक्ट क्या है और वो किस तरह जो है फिट होगा बोर्ड ऑफ कॉन्टेक्स्ट के अंदर। इंटरेक्शन लेवल प्रिंसिपल जो होता है वो हेल्प करता है कि how product should behave, कि प्रोडक्ट बिहेव क्या करेगा। उसके बाद इंटरफेस लेवल प्रिंसिपल जो होता है वो आपको बताता है कि वो किस तरह आपका प्रोडक्ट लुक होगा, दिखेगा और फील होगा।
डिज़ाइन प्रिंसिपल के आगे अंदर आगे इन्होंने मेन पॉइंट दिए गए हैं। इसमें आ जाता है हमारे पास विजिबिलिटी, अफोर्डनेस, कॉन्स्ट्रेंट्स, मैपिंग, कंसिस्टेंसी और फिजिबिलिटी फीडबैक। अब विजिबिलिटी क्या होता है कि आपका जो फंक्शन है वो कम्प्लीटली विजिबल होने चाहिए। अफोर्डेंस क्या होता है कि जब अब आपका ऑब्जेक्ट जब अलाउ करता है मल्टीपल एक्शंस को, तो आपकी अफोर्डेंस कहलाती है। तो ये सारे के सारे टॉपिक मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, अगर आपको याद हो प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर। मैं फिर भी आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये हमारा है पेज नंबर 213। सो यहाँ पे मैं आपको अफोर्डेंस दिखा भी देता हूँ। ये हमारे पास अफोर्डेंस का टॉपिक है। Affordance refer to an object that allows that allows the people to know how to use it. For example, a mouse button inviting by the way it physically constrained in plastic shell. उसके बाद रियल का यहाँ पे हमारे पास कॉन्स्ट्रेंट की एग्जांपल दी गई थी। कॉन्स्ट्रेंट क्या करता है, वे डिटरमाइन करता है जिसके अंदर आपको कुछ जो है वो मूवमेंट की बात की जाती है, तो हमारे पास ये कॉन्स्ट्रेंट होता है। फिजिकल कॉन्स्ट्रेंट आपके पास क्या होता है, जो कि मूवमेंट की बात करता है। जैसे हमारे पास कॉन्स्ट्रेंट होता है लेकिन उसमें रिस्ट्रिक्शन होती है, उसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं होती। फिजिकल कॉन्स्ट्रेंट में हमारे पास क्या चीज़ होती है, जैसे हमारे पास आप ये समझ लें कि डिस्क जो है वो सिर्फ एक ही तरह जो है वो इंटर हो सकती है, जो उसके सीधी साइड है उसी तरह जो ड्राइव के अंदर जा सकती है, दूसरी साइड से वो नहीं जा सकती। इसी तरह लॉजिकल कॉन्स्ट्रेंट्स का कॉन्सेप्ट है, जिसके अंदर हम लॉजिकली बात करते हैं, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करने की कोशिश करते हैं कि जो सामने वाला पर्सन है वो हमसे क्या कह रहा है। कल्चरल कॉन्स्ट्रेंट्स क्या होता है हमारे पास, जिसके अंदर हम साइन की बात करते हैं, तो ये हमारे पास कल्चरल कॉन्स्ट्रेंट कहलाता है। उसके बाद हमारे पास एक चीज़ आ जाती है, वो है कंसिस्टेंसी। और जो कंसिस्टेंसी का कंसेप्ट होता है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सॉरी, मैपिंग भी रह गया है कि जो दो चीज़ों का इफेक्ट होता है रिलेशनशिप से, तो वो हमारे पास मैपिंग कहलाता है। उसके बाद कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी किसे कहते हैं, जब हम लोग सिमिलर तरह की जो चीज़ें हमें जो है वो डिफरेंट जगह पे इंप्लीमेंट करनी होती है, तो वहाँ पे हम लोग कंसिस्टेंसी का जो है वो यूज़ करते हैं। तो मैंने खैर एक बार फिर से आपको रिपीट करवा दी है, बाकी मजीद डिटेल में आप पढ़ने के लिए आप इनको मेरे प्रीवियस लेक्चर वॉच कर लें, आपको ज़्यादा समझ आ जाएगी अच्छे तरीके से। मैंने अभी जस्ट इनको कंप्रेस करके आपको पढ़ा दी है, ठीक है। उसके बाद ये डिज़ाइन प्रिंसिपल दिए गए हैं डूमस एट नाइनटीन हंड्रेड एटी एट। उसके बाद डिज़ाइन प्रिंसिपल श्नाइडरमैन नाइनटीन हंड्रेड नाइन्टी टू, उसके बाद डिज़ाइन प्रिंसिपल सिम्पसन 1985। सो ये आपको जस्ट इनके नेम आने चाहिए। उसके बाद इंटरेक्शन डिज़ाइन पैटर्न दिया गया आपको, तो आप इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। Design pattern serve two important function. First function is to capture useful design decision and generalize them to address similar cause of problem in the future. यानी कि इसमें क्या होता है कि जो फर्स्ट फंक्शन होता है वो कैप्चर करता है यूजफुल डिज़ाइन को, डिसीजन को, और फिर जनरलाइज करता है, उसको एड्रेस करता है कि जो सिमिलर काज ऑफ प्रॉब्लम है उनको एक जगह पर रख देता है, जो डिफरेंट वाली काज वाली प्रॉब्लम होती है उनको डिफरेंट जगह के ऊपर रख दिया जाता है, ठीक है। ये पैटर्न एक इस तरह का डिज़ाइन किया जाता है। उसके बाद इंटरेक्शन डिज़ाइन इंपेरेटिव्स दिए गए हैं, इसमें हमारे पास एथिकल आ जाता है, पर्पसफुल आ जाता है, प्रैग्मेटिक आ जाता है, उसके बाद एलिजेंट आ जाता है, ठीक है। इसमें हमारे पास क्या होता है कि हम रेलिवेंट क्वेश्चन आस्क करें, प्लानिंग करें, लर्न अबाउट your audience कि आपकी ऑडियंस कौन सी है, अंडरस्टैंड करें कि पीपल इसको मैनुअली किस तरह यूज़ करेंगे, ऑर्गेनाइज करें कि user can find information quickly, कि यूज़र जो है वो जल्दी इंफॉर्मेशन अपनी फाइंड कर ले, put the user in control by showing the structure of the manually. उसके बाद हेल्प हो सके मैसेज के अंदर आपको प्रमोट करें आप इनपुट को, उसके बाद रिपोर्ट कर सकें स्टेटस को क्लियरली, एक्सप्लेन करें कि ये एरर फुली जो है वो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम आ रही है। उसके बाद आता है सॉफ्टवेयर पोस्चर। सॉफ्टवेयर पोस्चर का भी बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है, एमसीक्यू में बड़ा इंपॉर्टेंट है। सॉफ्टवेयर पोस्चर हम कहते हैं कि जब एक प्रोग्राम जो है वो खुद को ही प्रेजेंट कर रहा हो तो हमारे पास यहाँ पे कहलाता है सॉफ्टवेयर पोस्चर। जैसे अभी आपने देखा होगा कि कोई भी जो है वो कंपनी वाले होते हैं तो उन्होंने अपने सेल्समैन रखे होते हैं जो कि अपनी ही कंपनी को प्रेजेंट कर रहे होते हैं, मार्केटिंग कर रहे होते हैं उसकी, तो ये हमारे पास कहलाता है सॉफ्टवेयर पोस्चर। अब डिफरेंट तरह की जो हमारी कंप्यूटर एप्लीकेशन होती है उसके अंदर डिफरेंट पोस्चर होते हैं, जैसे Swergian posture, transient posture, dynamic posture and auxiliary posture. जो हमारे पास होता है स्वर्जन पोस्चर, ये हमारे पास फुल स्क्रीन होता है, monopolizing the full user attention for long period, यानी कि जब हमें फुल टाइम एक प्रोग्राम चलाना होता है तो ये स्वर्जन पोस्चर के अंदर हम लोग बनाते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर हमारे पास यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो Swergian posture are critically use for long time continuously stretches of time. A Swergian program dominate a user workflow and is primary tool. PowerPoint for example, यानी कि पावर पॉइंट जो होता है ये इसकी मोस्ट कॉमन एग्जांपल है, एम एस वर्ड इसकी मोस्ट कॉमन एग्जांपल है। तो जो आप फुल टाइम यूज कर सकते हो वो आपकी ये स्वर्जन पोस्चर के अंदर आती हैं। उसके बाद rich visual feedback, Swergian application are great platform for creating an environment rich in visual feedback from the user. You can productively add an extra little bit of information into the interface. ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, यहाँ से आप लोग कर लीजिएगा कि ये किस एप्लीकेशन के अंदर होता है, स्वर्जन एप्लीकेशन के अंदर होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है ये भी। उसके बाद direct manipulation, dialog box, keyboard mnemonics and keyboard accelerators are all appropriate, ठीक है, ये भी एमसीक्यूज है। तो ये जो एक एक लाइन हाईलाइट की है ये एमसीक्यूज है आपका। Most of the document we work with are eight one over two by two inches and वो not fit on the computer screen, ये आप कर लीजिएगा। ट्रांजिशन पोस्चर क्या होता है? Transition posture program come and goes presenting a single high relief function with a tightly restricted set of uh, accompanying tools. The program is closed. यहाँ से बड़ी मेन बात कर रहा है कि the program is closed when need appear, perform its job and then quickly leaves, letting the user continue his more normal activities, usually with the Swergian application. देखें आपने स्वर्जन एप्लीकेशन ओपन की हुई है, ठीक है। अब आप इसके अंदर कोई नेविगेशन बार ही ओपन कर लेते हैं, यहाँ से कोई टूल ओपन करते हैं जब आपको उसकी जरूरत थी, आपने वो टूल का टास्क या परफॉर्म किया, उसके बाद आपने उसे सिंपली यहाँ से लीव करवा दिया। तो ये हमारे पास कहलाता है ट्रांजिशन पोस्चर, यानी कि आप लोग फर्ज करें कि आप लोग यहाँ पे एम एस वर्ड के अंदर हैं, ठीक है। अब आपने यहाँ से कंट्रोल प्लस एस दबाया तो यहाँ पे देखें वहीं पे आपको एक टैब शो होना शुरू हो जाता है, ठीक है। फाइल के ऊपर क्लिक करें, सेव एज के ऊपर क्लिक करें, ये कंट्रोल एस काम नहीं करता रिकॉर्डिंग के अंदर। सो देखें आपको इस तरह का जो है वो यहाँ पे एम एस वर्ड जो है वो 2016 वाला, इसके अंदर कुछ और तरीके से शो होता है, लेकिन अगर आप किसी पीछे वाले वर्जन को यूज़ करें तो आपको किसी और तरीके से शो होगा। जैसे अब हमारे पास ये समझ लें एक अप्लाई स्टाइल आया, जब मैंने कंट्रोल शिफ्ट एस दबाया तो मेरे पास यहाँ पे अप्लाई स्टाइल आया। तो ये अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो ये मेरे पास एक छोटी विंडो जो है यहाँ पे अपीयर होके आई है, ठीक है। अब इस छोटी विंडो के, के साथ भी मैं काम कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे भी काम कर रहा हूँ सवर्जन एप्लीकेशन के साथ। मैंने आपको पहले बताया कि सवर्जन पोस्टर जो होते हैं वो आपकी फुल स्क्रीन के ऊपर काम करते हैं, ट्रांजिएंट पोस्टर जो होते हैं वो इस तरह काम करते हैं छोटी स्क्रीन के अंदर। जब उनकी ज़रूरत होती है वो आते हैं, जैसे ही उनका जॉब खत्म, उनका काम यहाँ पे खत्म होता है, वो चले जाते हैं। तो ये आपके ट्रांजिएंट पोस्टर कहलाते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके आ जाते हैं यहाँ पे आगे डेमोनिक पोस्टर। डेमोनिक पोस्टर जो होते हैं वो अपने बैकग्राउंड के ऊपर काम करते हैं। Program that do not interact directly with the user and daemonic posture programs server quietly invisible in the background. जैसे अब हमारे पास ये टास्क बार आपका दिया गया है तो ये आपका बेटा यहाँ पे सवर्जन पोस्चर है। यहाँ पे अगर आप इसको गौर करें तो ये वाली जो आपका एरिया है ये सारे का सारा आपका सवर्जन पोस्चर है, ठीक है जी, ओके। आगे हम ज़रा बात कर लेते हैं अब एक्सिलेटरी पोस्चर की। एक्सिलेटरी पोस्चर जो है ये हमारे पास क्या कहलाता है कि ब्लेंड करता है characteristic of the subversion and transient program exhibit. यानी कि अगर आपकी सवर्जन पोस्चर और ट्रांजिएंट पोस्चर दोनों की एक्टिविटीज किसी के अंदर इंक्लूड की जाए तो ये हमारे पास कहलाता है एक्सिलेटरी पोस्चर कहलाता है, ठीक है। कि हमारे पास जो है यहाँ पे आ, ये वाली जो चीज़ है सारी की सारी ये हमारे पास क्या कहलाती है आपकी एक्सिलेटरी पोस्चर जो है वो कहलाती है, ठीक है जी। तो डियर स्टूडेंट्स आगे हमारे पास जो टॉपिक आ जाता है वो हम वो देख लेते हैं। लेक्चर नंबर सत्ताईस आ गया हमारे पास। लेक्चर नंबर सत्ताईस के अंदर हमारे पास जो है वेब एप्लीकेशन के बारे में बात की जाती है कि जो वेबसाइट्स होती हैं उनके बारे में बात की जा रही होती है। अब यहाँ पे सवर्जन एट्रीब्यूट्स आ गए हैं, तो ये बेसिकली अगर आप वो पीछे वाला लेक्चर कर लें तो आपकी सारी सारी जो चीज़ें यहीं से कवर हो जाएंगी। उसके बाद हमारे पास आ जाता है कियोस्क। कियोस्क जो होते हैं ये भी वैसे बेसिकली आपके सवर्जन पोस्टर की तरह ही होते हैं। जैसे अगर आप बैंक के अंदर जाएँ तो ये हमारे पास एक देखें फुल स्क्रीन हमारे पास वहाँ पे एटीएम मौजूद होता है जहाँ पे हम लोग अपनी ट्रांजैक्शन करते हैं, लेकिन वहाँ पे हम लोग लॉन्ग टाइम के लिए उसको यूज़ नहीं कर सकते। हैंडल डिवाइसेस जो होती हैं ये भी ट्रांजिएंट पोस्चर होते हैं। जैसे आपका मोबाइल फ़ोन है, आप इसके अंदर मल्टीपल एक्टिविटीज़ जो होती हैं वो आप परफॉर्म कर रहे होते हैं उसको स्प्लिट स्क्रीन करके। सो ये हमारे पास हैंड होल्ड डिवाइस होती है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास एप्लेंस आ गए हैं, जैसे आपके माइक्रोवेव ओवन है, तो इसके अंदर भी हम देखें टच स्क्रीन दी जाती है, हम सिर्फ लिमिटेड टाइम के लिए काम करते हैं, ये हमारे पास कहलाती है ट्रांजिएंट पोस्चर। जहाँ पे हम लिमिटेड टाइम के लिए काम करते हैं ये हमारी ट्रांजिएंट होती है। उसके बाद फ्लो एंड ट्रांसपेरेंसी। अब फ्लो ट्रांसपेरेंसी जो है जब पीपल जो है आपके किसी वर्क के ऊपर किसी एक्टिविटी के ऊपर जो है फोकस कर रहे होते हैं, उसके बाद ऊपर कनेक्ट हो रहे होते हैं, ये आपके पास कहलाता है फ्लो, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे फ्लो एंड मेंटल मॉडल दिया गया है, इसको आप एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद हमारे पास दिया गया है ऑर्केस्ट्रेशन। ऑर्केस्ट्रेशन जो होता है उसके अंदर जो डिजाइनर होता है वो तो बेटा विजिबल नहीं होता, लेकिन जितने भी एलिमेंट्स होते हैं वो सारे के सारे इकट्ठे होके एक ही चीज़ के ऊपर फोकस कर रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं, हम कहते हैं ऑर्केस्ट्रेशन, ठीक है, ताकि आपकी जो चीज़ है वो परफेक्टली बन सके। ओके हो गया। अब यहाँ पे मजीद देखते हैं और हमारे लिए कुछ चीज़ करने वाली है तो।
यहाँ पे नहीं, आप इसको स्किप करते हैं। उसके बाद लेक्चर नंबर 28 आ गया है। What is exercise. Exercise क्या होता है बेटा? एक्सरसाइज जो होता है एक एक्स्ट्रा वर्क होता है जो कि सेटिस्फाई करता है the needs of our tools और those outside agents and we try to achieve our objective. Exercise हम कहते हैं किसी भी तरह के अननेसेसरी वर्क को, एक्स्ट्रा वर्क को जो हम एक्सरसाइज कहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डिफरेंट फॉर्म के अंदर एक्सरसाइज आ जाता है, G U I exercise, pure exercise, but ये पेपर में नहीं आते, अब इनको स्किप कर सकते हैं। नेविगेशन एंड इन्फ्लुएंस, ठीक है, any action that take user to the new part of the interface is called navigation. अगर आप कोई एक्शन प्लेस करने से आपको यूजर जो है वो किसी नई जगह पे ले जाता है तो ये आपका नेविगेशन कहलाता है, ठीक है। टाइप्स आ जाती है नेविगेशन की बेटा। नेविगेशन जो होता है वो मल्टीपल विंडोज़ के ऊपर हो सकता है, मल्टीपल स्क्रीन के ऊपर हो सकता है, विद इन अ विंडो हो सकता है, विंडो जूम करना, जूम आउट करना, ठीक है, स्केलिंग करना, स्क्रोलिंग करना, तो ये सारी सारी जो चीज़ें हैं ये भी नेविगेशन के अंदर आती हैं, ठीक है। आ, उसके बाद यहाँ पे मैं देखता हूँ अगर कोई चीज़ इंपॉर्टेंट है मैं आपको वो यहाँ पे करवा देता हूँ। इंप्रूविंग कैसे की जाती है नेविगेशन की? रिड्यूस करके नंबर ऑफ प्लेसेस जहाँ पे मैं जाना हूँ इंप्रूव कर सकते हैं नेविगेशन को। साइन पोस्ट जो है वो लगा के हम लोग नेविगेशन को इंप्रूव कर सकते हैं। ओवरव्यूज़ के जरिए हम इंप्रूव कर सकते हैं। उसके बाद अप्रोप्रिएट मैपिंग करके इसको इंप्रूव कर सकते हैं। हिरारकी जो अवॉइड करके जो हम इसको इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे मजीद देखते हैं कुछ चीज़ आपके लिए है करवाने वाले तो मैं आपको करवा देता हूँ। इवैल्यूएशन कैसे कहते हैं? इवैल्यूएशन जो होती है बेटा वो किसी भी टाइम पे जो है वो आप लोग कर सकते हैं। Analyse anything at any time is called evaluation, ठीक है जी। अब इवैल्यूएशन जो है वो डन की जाती है during to check the product continue to meet the user need is known as formative evaluation. ये बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है। ऐसी इवैल्यूएशन जो आपकी यूजर की नीड को चेक करने के लिए की जाती है उसे हम फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन कहते हैं, और ऐसी इवैल्यूएशन जो कि एक प्रोडक्ट के फिनिश होने के बाद की जाती है उसे हम कहते हैं समेटिव इवैल्यूएशन। ये बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, इनको अच्छे तरीके से कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद इवैल्यूएशन के कोई पैराडाइम्स दिए गए हैं, क्विक एंड डर्टी दिया गया है, ठीक है, यूजेबिलिटी टेस्टिंग दिया गया है, फील्ड स्टडी दिया गया है, प्रोडक्टिव इवैल्यूएशन दिया गया है। क्विक एंड डर्टी इवैल्यूएशन क्या होता है कि डिजाइनर जो है वो फीडबैक लेगा यूजर से इनफॉर्मल वे के अंदर। जब आपने एक चीज़ बहुत जल्दी जो है क्विकली किसी को डिज़ाइनर को देनी हो या रिक्वायरमेंट गैदर करने के लिए लगा लें साहब, या एक इनिशियल डिज़ाइन के लिए कह दें, लो फिडेलिटी प्रोटोटाइप के अंदर कह लें, इस तरह के केसेस के अंदर हम लोग क्विक एंड डर्टी वैल्यूएशन का यूज़ करते हैं। उसके बाद हमारे पास यूजिबिलिटी टेस्टिंग जो होती है उसके अंदर हम डिफरेंट तकनीक्स को अप्लाई करके हम लोग अपनी टेस्टिंग कर सकते हैं ताकि हमारा जो प्रोडक्ट है वो मज़ीद बेहतर तरीके से बन के आए। फील्ड स्टडी जो होती है ये हम लोग ऑब्जर्व करते हैं कि आपका जो प्रोडक्ट है वो किस तरह यूज़ हो रहा है, इसे हम कहते हैं फील्ड स्टडी। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे मजीद अगर हम देखता हूँ यहाँ पर कोई चीज़ आपकी करवाने वाली है तो तकनीक्स दी गई हैं कि there are many evaluation technique that can be recognise in various way. Asking user their opinion, asking expert their opinions, testing user performance, ठीक है जी। उसके बाद लेक्चर नंबर 30 आ गया जो कि हमारे इस वीडियो का लास्ट लेक्चर है। सबसे पहले आपने यहाँ पे क्या करना है, डिसाइडिंग अ फ्रेमवर्क, सबसे पहले आपने फ्रेमवर्क जब डिसाइड करना है इवैल्यूएशन के लिए, determine the overall goal of the evaluation first. First सबसे पहले तो आपने इवैल्यूएशन के जो गोल हैं वो डिटरमाइन करने हैं, फिर आपने एक्सप्लोर करना है स्पेसिफिक क्वेश्चन जिसके आपने आंसर करने हैं। उसके बाद आपने इवैल्यूएशन पैराडाइम तकनीक को जो है वो यूज़ करना है क्वेश्चन के आंसर देने के लिए। उसके बाद आपने आइडेंटिफाई करने हैं practical issues that must be address such as selecting participants. उसके बाद आपने डिसाइड करना है कि आप एथिकल इश्यूज से किस तरह जब डील करेंगे। उसके बाद आपने इवेल्युएट करना है, इंटरप्ट करना है प्रेजेंट डाटा के ऊपर, ठीक है। उसके बाद डिटर्मिनेशन द गोल, आपने गोल अपना फाइंड करना है कि आपको करना क्या है इसके अंदर। उसके बाद आपने एक्सप्लोर करने क्वेश्चंस जिससे के थ्रू फिर आप लोग अपनी जो प्रॉब्लम है उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। चूज द इवैल्यूएशन पैराडाइम तकनीक। उसके बाद यहाँ पे ये कुछ बेसिक सी चीज़ें आप इनको एक बार पढ़ लीजिएगा खुद से, जिसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे देखते हैं कोई चीज़ अगर ज़्यादा करवाने वाली है, जैसे रिलायबिलिटी का टॉपिक आ गया है। रिलायबिलिटी किसे कहते हैं कि जब आप एक ही चीज़ को अप्लाई करेंगे तो अलग सेम सर्कमस्टांस के अंदर, यानी कि सेम इनपुट के अंदर हमें सेम आउटपुट जो है रिसीव होनी चाहिए, चाहे जब हम किसी भी टाइम पे इसको परफॉर्म करें, तो हम कहते हैं रिलायबिलिटी। वैलिडिटी किसे कहते हैं? ये एक तकनीक होती है किसी भी चीज़ को मेजर करने के लिए। जैसे फ़र्ज़ करें कि आपका एक सॉफ्टवेयर है, आप चाहते हैं कि वो कैलकुलेशन परफॉर्म करे, तो वैलिडिटी इस चीज़ को कहते हैं कि अगर आपने सॉफ्टवेयर बनाया किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए तो उस पर्टिकुलर चीज़ को वो काम कर रही है तो इसकी वैलिडिटी कहलाती है, ठीक है। बियासिस कब होती है? जब आपके रिजल्ट के अंदर डिस्टॉर्ट आता है, यानी कि वो उसके अंदर गड़बड़ होती है, तो यहाँ पे ये आता है आपका बियासिस, ठीक है। उसके बाद स्कोप आ गया है, तो स्कोप के अंदर भी जो है हम लोग scope of an evaluation study refer how much its finding can be generalised. So यही था हमारा यहाँ तक का लेक्चर। होप सो कि आपको पसंद आएगा। फिर भी कोई ज़हन में डाउट हो, क्यूरी तो आप पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़ और अस्सलाम वालेकुम।